नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। पृथ्वी पर कैसे हुई जीवन की शुरुआत? वैज्ञानिकों ने कहा धूमकेतुओं ने निभाई अहम भूमिका। Proceedings of the Royal Society में प्रकाशित एक रिसर्च में वैज्ञानिकों ने बताया है कि कैसे धूमकेतुओं ने जीवन शुरू करने के लिए जरूरी कार्बनिक पदार्थ एक्सोप्लेनेट तक पहुंचाया। किसी ग्रह पर जीवन बनाए रखने के लिए उसमें carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus और सल्फर जैसे तत्वों से निर्मित कार्बनिक पदार्थ होना चाहिए। पृथ्वी पर जीवन का आगाज कैसे हुआ, इसकी खोज कर रहे वैज्ञानिकों ने कहा है कि धूमकेतुओं ने इसमें प्रमुख भूमिका निभाई होगी। वैज्ञानिकों ने यह भी कहा कि आकाशीय पिंड अन्य ग्रहों पर भी ऐसा ही कर रहे हैं। Proceedings of the Royal Society में प्रकाशित एक रिसर्च में वैज्ञानिकों ने बताया है कि कैसे धूमकेतुओं ने जीवन शुरू करने के लिए जरूरी कार्बनिक पदार्थ एक्सोप्लेनेट तक पहुंचाया। किसी ग्रह पर जीवन बनाए रखने के लिए उसमें carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus और सल्फर जैसे तत्वों से निर्मित कार्बनिक पदार्थ होना चाहिए। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने कहा कि धीमी गति से यात्रा करने वाले धूमकेतु इन सामग्रियों को हमारे सौर मंडल के बाहर ग्रहों तक पहुंचाते हैं। उन्होंने अपने अध्ययन में कहा कि उच्च गति इन आवश्यक अणुओं को नष्ट कर देगी। ब्रिटेन की कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के खगोल विज्ञान संस्थान की ओर से किए गए अध्ययन के लेखकों में से एक रिचर्ड अंसलो ने एक विज्ञप्ति में निष्कर्षों का विवरण देते हुए कहा, हम हर समय एक्सोप्लैनेट के वायुमंडल के बारे में अधिक जान रहे हैं, इसलिए हम यह देखना चाहते थे कि क्या ऐसे ग्रह हैं जहां जटिल अणुओं को धूमकेतु द्वारा भी पहुंचाया जा सकता है। उन्होंने कहा, यह संभव है कि पृथ्वी पर जीवन को जन्म देने वाले अणु धूमकेतुओं से आए हो, इसलिए आकाशगंगा में अन्यत्र ग्रहों के लिए भी यही सच हो सकता है। एक्सोप्लेनेट ऐसे ग्रह हैं जो अन्य तारों की परिक्रमा करते हैं और हमारे सौरमंडल से दूर हैं। अध्ययन के अनुसार उन्होंने ऐसे परिदृश्य के घटित होने की संभावना का विश्लेषण करने के लिए गणितीय मॉडलिंग तकनीकों का उपयोग किया। शोधकर्ताओं ने निष्कर्ष निकाला कि हमारे सूर्य के आकार के ग्रह के लिए ऐसा होने के लिए ग्रह का द्रव्यमान कम होना चाहिए और सिस्टम में अन्य ग्रहों के निकट कक्षा में होना ग्रह के लिए सहायक है। ऐसे परिदृश्य में एक धूमकेतु को एक ग्रह के गुरुत्वाकर्षण खिंचाव द्वारा खींचा जा सकता है, फिर प्रभाव से पहले दूसरे ग्रह पर भेजा जा सकता है। यदि यह धूमकेतु गुजरना पर्याप्त बार हुआ तो आकाशीय वस्तु इतनी धीमी हो जाएगी कि कुछ प्रीबायोटिक अणु वायुमंडलीय प्रवेश से बच सकें। प्रीबायोटिक अणुओं में जीवन के लिए आवश्यक रासायनिक तत्व होते हैं।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।